Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम डिफरेंस करने जा रहे हैं foreign direct investment and foreign portfolio investment का। Difference between FDI and FPI. Previous video में हमने FDI क्या होता है, FPI क्या होता है और इनके कौन-कौन से फैक्टर इन्हें इफेक्ट करते हैं, इनके बीच में क्या रिलेशन है, सिमिलैरिटी क्या है, वो हमने देख लिया था। एक हमारा क्वेश्चन रह गया था जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, डिफरेंस, तो आज हम वो करने जा रहे हैं। तो अगर ये क्वेश्चन आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम में, कॉलेज एग्जाम में आता है तो आपको कैसे अटैम्प्ट करना है, हम उस बेसिस पे इस वीडियो को देखेंगे। तो फर्स्टली अगर क्वेश्चन आपको आए तो आपको FDI and FPI को एक्सप्लेन करना होगा। जैसे कि यहाँ पे FDI एक्सप्लेन की गई है, उसके बाद FPI एक्सप्लेन की है, देन उसका डिफरेंस दिया है, तो आप क्या है ऐसे ही लिखेंगे और उसके बाद इसका कंक्लूजन आपको लिखना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं FDI से। व्हाट इज़ इट, ये है क्या? तो FDI is like when a person और a company from one country buy a business और a big asset in another company. FDI का क्या सिंपल सा मतलब होता है कि कोई भी बंदा, ठीक है, लाइक व्हेन अ पर्सन, कोई भी बंदा या कोई भी कंपनी एक कंट्री की दूसरी कंट्री के बड़े एसेट्स या फिर बिजनेस को क्या कर लेती है, बाय कर लेती है। मतलब अगर मैं ये एग्जांपल लूँ कि जैसे यूएस है, यूएस की कोई पर्सन या यूएस की कोई कंपनी अगर वो इंडिया में कोई बिजनेस को ही बाय कर ले या फिर इंडिया के कोई बिग एसेट को क्या कर ले, बाय कर ले, तो उसे कहते हैं कि Foreign Direct Investment इंडिया में हो गई। क्योंकि यूएस हमारे लिए क्या था, एक फॉरेन फॉरेन कंट्री है, तो फॉरेन कंट्री ने जब यहाँ पे कोई बिजनेस खरीद लिया, कोई बिग एसेट खरीद लिया, तो हम कहेंगे कि Foreign Direct Investment हो गई। ठीक है, अब इसका डिटेल मीनिंग के लिए आप प्रीवियस वीडियो को रेफर कर सकते हैं। यहाँ पे हमें सिर्फ उतना देखना है कि अगर क्वेश्चन फॉर्मेट में आए तो हमें कैसे लिखना है। देन यहाँ पे ओनरशिप एंड कंट्रोल का क्या होता है, they usually big buy a big part of the business and have a say in how it's run. जो बाहर की कंपनी होती है वो यहाँ का कोई बड़ा पार्ट क्या है बिजनेस का बाय कर लेती है और उनकी क्या है से होती है यहाँ पे, मतलब वो उसको कैसे चलाएंगे, क्या होगा, ठीक है, क्या उसकी पॉलिसीज होंगी, वो सारा वही डिसाइड करेंगे क्योंकि उन्होंने बड़ा पार्ट यहाँ की कंपनी का क्या किया हुआ है, बाय किया हुआ है। देन टाइम फ्रेम, ये लॉन्ग टर्म डील होती है, ठीक है। They plan to stick around and help the business grow. वो क्या है यहाँ पे लंबे समय तक होते हैं, बिजनेस को ग्रो करते हैं, रन करते हैं, प्रॉफिट कमाते हैं, ठीक है, और रिस्क बेयर करते हैं। Then risk and reward, it is riskier, ये बहुत रिस्की है क्योंकि बाहर की कंपनी है, यहाँ पे क्या है बाय कर रही है, ठीक है। रिवॉर्ड्स कैन बी बिगर, तो जितना बड़ा रिस्क होगा हमने देखा था बिजनेस में उतना ही बड़ा क्या होता है चांसेस रिवॉर्ड्स के होते हैं। If the business does well, अगर बिजनेस क्या है बहुत अच्छा चलेगा तो क्या है प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा होंगे। इम्पैक्ट ऑन द कंट्री, अब इंडिया में क्या इंपैक्ट होगा इसका, क्योंकि Foreign Direct Investment हमारे इंडिया में हुई है तो हमारे इंडिया को क्या इंपैक्ट मिलेगा इससे। It can create a job, ये क्या है जॉब क्रिएट करते हैं सबसे पहले तो, and help the country economy grow, और हमारी कंट्री की हेल्प कर रहे हैं कि हमारी कंट्री का जो जीडीपी है वो क्या है बढ़े। तो होप आपको FDI का क्या मतलब होता है अलग-अलग बेसिस पे वो समझ आया हो।
अब है हमारा Foreign Portfolio Investment. अच्छा, तो what is it? FPI is like when you buy stock और बॉन्ड। अब अभी भी यूएसए ही है, वो इंडिया में एक इन्वेस्टमेंट करेगा, बट वो क्या करेगा, वो यहाँ का या तो कोई स्टॉक बाय कर लेगा या यहाँ किस कोई बॉन्ड बाय कर लेगा, ठीक है। तो अगर आप बिजनेस ही बाय कर ले रहे हो तो वो Foreign Direct Investment है, पर अगर उस बिजनेस के कोई शेयर्स, कोई स्टॉक, कोई बॉन्ड को बाय करते हो सिर्फ, मतलब पार्ट, ठीक है, स्मॉल उसमें, तो वो क्या होता है, foreign portfolio investment. But you don't don't own the company, मतलब आप कंपनी को बाय नहीं कर रहे हो। Foreign Direct Investment में क्या होता है, आप कंपनी बाय कर लेते हो, बट Foreign Portfolio Investment में क्या हो रहा है, उस कंपनी के आप बॉन्ड, स्टॉक, शेयर्स, ये क्या है, बाय कर लेते हो, तो वो Foreign Portfolio Investment होती है। ओनरशिप एंड कंट्रोल क्या है, यहाँ पे यूएस के पास नहीं होगी, यहीं की कंपनियों के पास होगी, क्योंकि यहीं की कंपनी का आपने एक शेयर बाय किया है, तो यहाँ के ही कंपनी वालों के पास क्या होंगी, उसकी ओनरशिप होगी। टाइम फ्रेम, ये जनरली क्या होता है, यू कैन बाय और सेल, जो आपने शेयर लिया आप उसको बाय और सेल कर सकते हो क्विकली, तो ये क्या है, शॉर्ट टर्म होती है और बहुत ही फ्लेक्सिबल होती है। रिस्क एंड रिवॉर्ड, ऑब्वियसली बात है इसमें रिस्क कम है, ठीक है, तो इसमें रिवॉर्ड्स क्या है, but the rewards might not be as big, तो रिस्क ज़्यादा नहीं होते इसमें, सॉरी जो प्रॉफिट होते हैं वो ज़्यादा नहीं होते, रिस्क कम तो प्रॉफिट भी कम। इंपैक्ट ऑन द कंट्री, अब इसमें इंपैक्ट क्या पड़ेगा इंडिया में, it does not create a job, इसमें क्रिएट जॉब तो नहीं होती, और affect the country economy much, और इकोनॉमी की जो हमारी कंट्री की इकोनॉमी है वो भी इतनी ज़्यादा इफेक्ट नहीं होती, but it is more about making money in financial market. इसमें क्या होता है, बस क्या है, जो पैसा है वो क्या है फाइनेंशियल मार्केट में बनता है, बस इतना होता है इससे। तो हम ये कह सकते हैं FDI ब्रॉडर है, ठीक है, FPI थोड़ा एज कंपेयर टू FDI छोटा है। तो ये हमने सिर्फ मीनिंग समझा, इसका डिटेल मीनिंग हमने वैसे प्रीवियस वीडियो में समझ लिया, अभी हम क्या है इसको इस बेसिस पे देख रहे हैं। तो चलिए अब हम अपना मेन टॉपिक क्या करते हैं, डिफरेंस को स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि हमें समझ क्या आया। So in simple term FDI is like buying a big piece. FDI का मतलब क्या है, बड़ा पीस आप क्या है फॉरेन बिजनेस का खरीद रहे हो, ठीक है, यूएस क्या है इंडिया का बड़ा पीस खरीद रहा है, मतलब बिग बिजनेस खरीद रहा है या कोई भी बिजनेस खरीद रहा है, एंड गेटिंग इन्वॉल्व, और उसमें इन्वॉल्व भी हो रहा है, उसको रन भी करा रहा है, ठीक है, रिस्क भी ले रहा है, रिवॉर्ड्स भी ले रहा है। वाइल पर उसी के दूसरी तरफ FPI है जो, वो क्या है, सिर्फ यूएस क्या कर रहा है, इंडिया के कंपनी के जो stocks हैं, जो bonds हैं, उनमें पैसा लगा रहा है, ठीक है, और सिर्फ फाइनेंशियल मार्केट में अपनी मनी को क्या है क्रिएट कर रहा है। तो होप आपको ये समझ आया हो। तो चलिए अब हम डिफरेंस से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे बेसिस ऑफ डिफरेंस है और यहाँ पे FDI है और यहाँ पे FPI है। तो सबसे पहले इन्वेस्टमेंट टाइप कैसी है ये, तो इन्वेस्टमेंट टाइप में अगर हम बोले तो FDI है जो इन्वेस्टमेंट इन अ बिजनेस, इसमें हम क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं किसी बिजनेस में, किसी फिजिकल एसेट में। कौन करता है, Foreign country करती है, ठीक है। FPI क्या होता है, यहाँ पे किसमें इन्वेस्ट किया जाता है, stocks, bonds में और अदर securities में। देन कंट्रोल एंड ओनरशिप, हमने देखा जो FDI है इसमें कंट्रोल क्या है, फिर बाहर की कंट्री का हो जाता है या बाहर की कंपनी का हो जाता है, पर FPI में बाहर की कंपनियों का कोई रोल नहीं होता है, वो सिर्फ क्या है यहाँ फाइनेंशियल मार्केट में पैसा बना रही है। Long term versus short term, हमने ये देख लिया, जो FDI है वो लॉन्ग टर्म है और FPI है जो वो शॉर्ट टर्म है, ठीक है। रिस्क एंड रिवॉर्ड, FDI में रिस्क ज़्यादा है तो रिवॉर्ड भी ज़्यादा है, FPI में रिस्क कम है तो रिवॉर्ड भी कम है as compare to FDI।
नेक्स्ट क्या है, impact on local economy. Economy में क्या है, FDI की वजह से अच्छा खासा, अ, वो इफेक्ट होता है, ठीक है, ग्रोथ होती है, क्रिएट होती है जॉब, ठीक है। पर FPI क्या है, इसका ऐसा एज सच कोई इकॉनमी में, अ, वो नहीं पड़ता इम्पैक्ट, बस क्या है फाइनेंशियल मार्केट में क्रिएट होते हैं इनकी money. Regulatory approval and control, FDI है जो वो क्या है, उसको अगर आपको करना है तो रेगुलेटरी अप्रूवल चाहिए, ठीक है, आपको होस्ट कंट्री का कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी होती है, कुछ कंडीशंस भी होती है, अगर वो सेटिस्फाई हो रही है तभी आप FDI कर सकते हो। But FPI usually subject to few regulatory, इसमें क्या है बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती है, ठीक है, कुछ ही अप्रूवल लेने होते हैं। Then liquidity, FDI investment are less liquid. ये क्या है, एक बार आपने अगर कहीं पे किसी का बड़ा बिजनेस खरीद लिया, ठीक है, तो यहाँ पे आप उसको इतनी जल्दी नहीं, अ, सेल कर सकते ना, तो ये लिक्विड, लिक्विडिटी नहीं है इसमें, ठीक है, लेस लिक्विडिटी है। बट FPI में क्या है, आपने जो भी एस-, अ, जो भी आपने बॉन्ड स्टॉक लिया उसको आप क्या क्विकली क्या कर सकते हो, सेल परचेज कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या फ्लेक्सिबिलिटी भी है एज वेल एज लिक्विडिटी भी है। नेक्स्ट क्या है हमारा इन्वेस्टमेंट पर्पस। FDI में आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपका क्या है, क्या पर्पस है कि लॉन्ग टर्म में क्या आप अच्छा खासा, अ, पैसा कमा सको, अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर सको, ठीक है। बट FPI में क्या है, आप सिर्फ फाइनेंशियल, अ, मतलब फाइनेंशियल मार्केट में अपनी क्या करना चाहते हो, पैसे को मेक करना चाहते हो, ठीक है। Then sector focus, FDI is more common in sector like manufacturing. FDI कहाँ पे आती है, मैन्युफैक्चरिंग, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, सर्विसेज हो गया, यहाँ यहाँ पे। पर जो FPI है मोर कॉमन है कहाँ पे, स्टॉक मार्केट में, ठीक है, कॉर्पोरेट bonds में, यहाँ पे FPI आती है। कैपिटल फ्लो डायरेक्शन, FDI में जो कैपिटल फ्लो होती है वो कहाँ होती है, investor से हमारी होम कंट्री में होती है, ठीक है, टू द होस्ट कंट्री। किसको, होस्ट कंट्री को। FPI में क्या होता है, कैपिटल फ्लो होती है फाइनेंशियल मार्केट से होस्ट कंट्री में, मतलब FPI में यहाँ से बाहर जाता है पैसा, ठीक है, और जो FDI है, FDI में बाहर से यहाँ आता है पैसा, ठीक है। देन इन्वेस्टमेंट साइज क्या होता है, FDI बड़ी होती है, लार्जर इन्वेस्टमेंट होती है, FPI क्या होती है एज कंपेयर टू FDI कम होती है, छोटी इन्वेस्टमेंट होती है। Investor involvement, FDI investors क्या है डायरेक्टली, अ, इसमें इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, FPI में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते, कैप, या फिर लेस इन्वॉल्व होते हैं। Capital flow impact on exchange rate, exchange rate पे क्या इफेक्ट होता है अगर कैपिटल फ्लो हो रही है यहाँ पे, तो FDI में have a more stable impact, जो FDI है उसका स्टेबल इंपैक्ट पड़ता है एक्सचेंज रेट्स में, और FPI क्या है, रिजल्ट कर सकती है short term capital flow that may lead to more volatile exchange rate. Exchange rate को ये वॉलेटाइल इंपैक्ट करती है और ये क्या है स्टेबल। उसके बाद ये हमारा डिफरेंस क्या होता है खत्म। हमने क्या है बहुत बेसिस पे इसके इसको डिफरेंशिएट करके देख लिया है। अगर आपको जो भी समझ आए हैं या फिर आपको जो भी ईजी लग रहे हैं आप क्या है उसको लर्न कर सकते हैं। अब उसके बाद हम इसका कंक्लूजन देखते हैं, क्योंकि हमें जब तक कंक्लूजन नहीं देंगे तो क्या है हमारा क्वेश्चन ढंग से अटैम्प्ट नहीं माना जाता। तो चलिए अब हम कंक्लूजन देखते हैं। In conclusion FDI involve buying a significant ownership. तो FDI हमने ये सारा पढ़ के क्या कंक्लूजन निकाला कि जो FDI है ना उसमें हम क्या है कि हम बाय कर रहे हैं एक सिग्निफिकेंट, एक इंपॉर्टेंट ownership stake foreign company में या फॉरेन कंट्री में। हैविंग control, हमारा उसमें control भी होगा, हम वहाँ लॉन्ग टर्म के लिए जा रहे हैं, हम रिस्की, ये रिस्कियर भी है बट इसमें पोटेंशियल हाई रिवॉर्ड्स भी हैं, ठीक है, और ये पॉजिटिवली इंपैक्ट करता है होस्ट कंट्री को as well as home country को। ऑन द अदर हैंड, पर उसी के अदर हैंड Portfolio Investment क्या होती है, इसमें बाय तो कर रहे हैं हम फाइनेंशियल एसेट्स को, स्टॉक हो गया, bonds हो गया, इन सबको, पर विदाउट ऑब्टेनिंग control, पर वहाँ हमारा control नहीं होता। ये शॉर्ट टर्म होती है, लेस रिस्की होती है, इसमें रिवॉर्ड भी कम होते हैं और इससे कुछ इंपैक्ट अच्छा खासा नहीं पड़ता है, ठीक है। बस इसमें हम फाइनेंशियल मार्केट में क्या है अपनी मनी को क्रिएट कर रहे हैं।
तो investor choose between FDI and FPI. Investor ने क्या चूज करना है, FDI करनी है या FPI करनी है, वो बेस होता है कि वो किसके बेस्ड में होता है, उनका गोल क्या है, ठीक है, उनकी रिस्क टॉलरेंस क्या है। रिस्क ज़्यादा टॉलरेट कर सकते हो तो वो FDI की तरफ जाएंगे, पर अगर वो क्या है रिस्क कम, अ, वो करना चाहते हैं बेयर, तो क्या है वो FPI की तरफ जाते हैं। उनके गोल्स भी मैटर करते हैं, ठीक है, और उनका इन्वेस्टमेंट प्रेफरेंस भी मैटर करते हैं कि वो क्या इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, कितनी देर के लिए करना चाहते हैं। तो ये सारों से क्या है इंपैक्ट पड़ता है कि हमारी FDI में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या FPI में, पर बोथ क्या है अपने अपने, अ, रिस्पेक्ट में बेनिफिट देते हैं, ठीक है। तो होप आपको ये वीडियो समझ आई हो। हमने इसमें क्या है ये पूरा डिटेल क्वेश्चन को कर लिया है और इस चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं वो या तो हमने कर लिए हैं या तो जो रहते हैं वो हम आगे करेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।